महिंद्र सिंग धोनी को तो आप सभी लोग जानते होंगे एक छोटे से शहष से निकल कर एक महान क्रिकेटर का खिताब जीतने वाले महिंद्र सिंग धोनी ने अपनी करियर में बहुत संघर्ष किया है और इतने संघर्ष के बाद वो आज इस मुकाम पर पहुंचे हैं और इसी कारण उन्होंने इस दुनिया में अपनी एक अलग पहचान बना ली है उनकी कप्तानी ने काफी लोगों का दिल जीता है और महिंद्र सिंग धोनी ने इस साल 2019 में लास्ट वर्ल्ड कप भी खेला था जिसके बाद वो अब दोबारा कभी वर्ल्ड कप में नजर नहीं आएंगे महिंद्र सिंग धोनी को तो आज पूरा भारत बखु भी जानता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि इनकी गर्ल फ्रेंट्स कौन कौन थी और क्या करती थी और कैसी दिखती थी तो ये सभी बातें जानने के लिए आप हमारी विडियो को एंड तक देखें और ये एक राजपूत परिवार से हैं और इन्होंने जारखंट के राजी में सियामली मिस्थित डीएवी विद्या मंदिश स्कूल से अपनी पढ़ाई पूरी की थी और लोग इनको प्यार से माही कहकर बुलाते हैं लेकिन अगर बात की जाए इनकी पर्सनल लाइफ की तो शादी से पहले इनका अफेर काफी लड़कियों के साथ रह चुका है तो चलिए जानते हैं उनहीं के बारे में दोस्तों MS धोनी और प्रियंका जहा की मुलाकात कॉलेज में हुई थी और बताया जाता है कि प्रियंका जहा कॉलेज टाइम से ही धोनी को बहुत प्यार करती थी लेकिन एक हाथ से के कारण प्रियंका जहा की मौत हो गई थी और इनका ये प्यार अधूरा रह गया था नमबर टू पर हैं दिपेका पादुकोन बताया जाता है कि दिपेका पादुकोन भी महिंद्र सिंग धोनी से बहुत प्यार किया करती थी और ये भी बताया जाता है कि इनकी नस्दीकिया भी बढ़ती जा रही थी फिर पता नहीं ऐसा क्या हुआ कि धोनी का ये दूसरा प्यार भी अधूरा रह गया और दिपेका पादु को उनकी नस्दी किया युवी की तरफ कुछ ज्यादा ही बढ़ गई और एक बार फिर धोनी अकेले रह गए दोस्तों राय लक्ष्मी और महिंदर सिंग धोनी के प्यार के चर्चे भी काफी जोरों से उठे थे लेकिन ये दोनों बहुत कम एक दूसरे से मिलते थे और बार भी बहुत कम किया करते थे इसी कारण इनकी ये कहानी बहुत कम चली और ये जल्द ही अलग हो गए असिन और महिंदर सिंग धोनी की खबरे भी काफी चर्चाओं में रही थी बताया जाता है कि धोनी एक बार क्रिकेट खेलने जा रहे थे उसी दौरान वो असिन के अपार्टमेंट में पहुँच गए और जैसे ही मीडिया को इस बारे में पता चला वैसे ही हर कोई हैरान रह गया था सब इनके बारे में ये खबरे सुनकर हैरान रह गए थे लेकिन इनकी ये चोटी सी कहानी बहुत जल्द खतम हो गई नमबर फाइव पर है साक्षी शादी से पहले इन दोनों के अफैर ने भी खूप सुर्खे अमबटोरी है और कुछ साल साथ रहने के बाद आखिर इन दोनों ने साल 2010 में शादी कर ही ली और आज वो बहुत खुशी खुशी अपना जीवन बिता रही है तो दोस्तों आप लोगों को महिंद्र सिंग धोनी की जोड़ी किस अभिनेतरी के साथ सबसे ज्यादा अच्छी लगी आप अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताए और बॉलिवुड की ऐसी ही जानकारियां पानी के लिए हमारे चानल को सबस्क्राइब करना ना भूलें